जय श्री राम मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं ऋतिक बघेल स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel BAGHEL Classes पर। और आज की वीडियो में बात करेंगे MP board के मेन एग्जाम से related. First of all I wish you a very happy Republic Day to all of you. आप सभी को भारतीय गणतंत्र दिवस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं एवं बधाई। जी मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, दैनिक भास्कर के ग्वालियर एडिशन में कुछ दिन पहले खबर आई थी कि जो आपके एग्जाम है वो फरवरी में कंडक्ट नहीं होंगे या पोस्टपोन हो जाएंगे, जिसको देखते हुए आप लोगों में काफी हलचल मचने लगी और आपने उसको सब जगह शेयर कर दिया। मेरे पास भी बहुत सारे मैसेजेस और कॉल आई कि सर हमारे एग्जाम है वो फरवरी में नहीं होंगे, जिसको देखते हुए मैंने दैनिक भास्कर की हार्ड कॉपी देखी, because आप सभी लोग जानते हैं मैं ग्वालियर में रहता हूँ और मैंने उसको देखा उसमें वाकई रियलिटी में ऐसा लिखा हुआ था। उसके बाद मैं mp board के ऑफिशियल साइट्स पर गया, मैंने वहां सर्च किया तो वहां मुझे नहीं मिला, वहां मुझे नहीं मिला। फिर मैंने ट्विटर चेक किया और वहां भी मुझे ऐसा कोई पोस्ट नहीं मिला कि जो आपके एग्जाम है वो फरवरी में कंडक्ट नहीं होंगे, जिसको देखते हुए मैंने कुछ दिन वेट किया और मैंने अभी तक वीडियो उसके बारे में अभी तक नहीं बनाई है, आप लोग ऐसा जानते हैं। तो मैंने उसका वेट किया कि अब देगा mp board, अब देगा, अब देगा, लेकिन mp board ने अभी तक नहीं दिया है, नहीं दिया है ये तो वो खुद ही जाने, ऐसा उन्होंने नहीं किया है। लेकिन उनकी ये गलत बात थी कि उनको क्लियर करना चाहिए था, लेकिन नहीं हुआ ऐसा, चलो कोई बात नहीं। लेकिन आप लोग डिस्ट्रैक्ट हो चुके थे और आप लोगों ने पढ़ाई छोड़ दी थी, ऐसा आपने गलत किया क्योंकि mp board ने ऑफिशियल लेटर नहीं दिया था, आपको पढ़ाई नहीं छोड़नी थी। और इस बीच जो mp board का कैलेंडर उसके हिसाब से प्री बोर्ड एग्जाम होने थे, इसलिए शायद उन्होंने ऐसा नहीं दिया होगा। लेकिन इसके बीच उन्होंने आपको एक ऐसी खबर दे दी जिससे आपके बीच हड़कंप मच गई। उन्होंने क्या बोला कि 25 तारीख को आपके एडमिट कार्ड रिलीज होंगे और आज 26 तारीख के आपके एडमिट कार्ड रिलीज हो चुके हैं। मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता देना चाहता हूं कि रात को वो हमारे जो एडमिट कार्ड है उनकी साइट्स पर लिंक आ चुकी है और आपके जो एडमिट कार्ड है वो आपके ऑनलाइन मिलेंगे या फिर आपके स्कूल वाले भी आपको प्रोवाइड कराएंगे, तो घबराने की कोई भी बात नहीं है। अब बात करते हैं कि उसको आने, उस लेटर को आने के बाद मैंने जो वीडियो पे कमेंट पढ़े उसको देख के मेरा दिमाग खराब हो गया, क्योंकि बच्चे उस पर ऐसे ऐसे कमेंट कर रहे हैं जो हेल्पफुल है ही नहीं है, जो बच्चों के लिए काफ़ी बहुत बुरी चीज़ है कि आपकी मेंटेलिटी कैसी हो चुकी है, आप उस पर इतना बुरा बुरा लिख रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए साहब। आप क्या कर रहे हो ये, आपको ऐसा नहीं लिखना है। आप अपने माँ बाप के लिए बहुत बड़ी अमानत हो, हीरे हो, प्लेटिनम हो, उससे ही बढ़कर हो। जी हाँ मेरे प्यारे भाई और बहनों, आपको ऐसे कमेंट नहीं करने, आपको घबराने की कोई भी बात नहीं है। मैं आपका बड़ा भाई आपके साथ खड़ा हूँ और भी टीचर्स आपके साथ खड़े हैं, आप उनसे पूछिए, मैं से जो भी दिक्कत है आप मुझसे पूछिए, और भी सब्जेक्ट के टीचर उनसे पूछिए। मेरी एक टीचरों से रिक्वेस्ट है कि अपने बच्चों को एक अच्छा एनवायरनमेंट प्रोवाइड कीजिए, क्योंकि इस समय जो कंडीशन है वो डालम डोल की अभी कुछ भी कंफर्म नहीं है mp board में। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप बच्चों की मेंटल हेल्थ का भी ध्यान रखिए। अब हम बात करते हैं mp board के ऑफिशियल के कुछ गलत पॉइंट के बारे में। जी हाँ मेरे प्यारे भाई और बहनों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि mp board को इतनी जल्दी एडमिट कार्ड रिलीज नहीं करना था, क्योंकि हमारे जो सीएम साहब है उन्होंने पहले ही कहा था कि इकतीस तारीख तक वेट एंड वॉच करेंगे कि कोविड की क्या स्थिति है उसको देखते ही हम स्कूल खोलेंगे या कुछ एग्जाम के बारे में बताएंगे। लेकिन आपने बीच में ही एक नोटिस जारी कर दिया कि 25 तारीख को एडमिट कार्ड रिलीज होंगे और आपने एडमिट कार्ड रिलीज भी कर दिया बाकी, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था क्योंकि ये गलत है। आप लोग बच्चों के हित के लिए ही एग्जाम कराना चाहते हैं, ना कि उनको टेंशन देने के लिए। लेकिन आप लोगों ने उनको ये टेंशन और दे दी एडमिट कार्ड रिलीज करके, बिकॉज अभी स्थिति हमारी प्रदेश में बहुत अच्छी नहीं है, कोविड केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। मैं ग्वालियर में रहता हूँ, साढ़े चार सौ पाँच सौ से ज़्यादा केसेस रोज आ रहे हैं साहब। और आप देखिए अब भोपाल में, इंदौर में, इंदौर में तो नया वेरिएंट आ गया कोविड का। आप कैसे इस एग्जाम की कैसे आप कैसे कंडक्ट करा दोगे साहब? और हमारे सीएम को अभी तक कुछ ऑर्डर नहीं आया, तो आपको इकतीस तारीख तक वेट एंड वॉच करना था, लेकिन आपने न्यूज़ देके बच्चों में एक और टेंशन क्रिएट कर दिया, तो आपने ऐसा कर दिया, कोई बात नहीं, हम लोग हमारे बच्चों के साथ खड़े हैं, आपको भी बच्चों के साथ खड़ा होना था, क्योंकि आप भी बच्चों से ही है और हम भी बच्चों से ही हैं। क्योंकि जब तक स्टूडेंट नहीं आएगा तो आपका भी घर बार नहीं चलेगा और हमारा भी नहीं चलेगा। तो जी हाँ साहब, स्टूडेंट है तो देश है, प्रदेश है और शहर है, इन बच्चों से ही देश सुधरेगा, भविष्य सुधरेगा। आपने तो उनको मेंटल हेल्थ से बुरा कर दिया है। तो मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप एग्जाम को पोस्टपोन कीजिए और एक अच्छी सिचुएशन पर ही एग्जाम को कंडक्ट कराइए। मोस्टली स्टूडेंट जो चाहते हैं वो एग्जाम हो, लेकिन आप कर प्लीज़ एक अच्छे समय पर कंडक्ट कीजिए। और मेरी सारे स्टूडेंट्स से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादातर टीचरों पे, जिससे वो आगे पहुंच सके आपकी पहचान में जो भी हो। और आप से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि हम कैंपेन भी आपका चलाएंगे अगर एग्जाम आपके फरवरी में कंडक्ट होते हैं, बहुत जल्द आपके लिए कैंपेन स्टार्ट हो जाएगा। और आपसे भी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरे प्रिय भाई और बहनों की पढ़ाई करते रहिए, बिकॉज आपके जो एग्जाम अभी तो जो फिलहाल होने हैं वो फरवरी में ही होने हैं। ये मेरे प्यारे भाई और बहनों, अपने हित के लिए लड़ना पड़ता है और आपका भाई आपके साथ खड़ा है, आपके लिए लड़ेगा, लेकिन डिजिटल प्रोटेस्ट करेगा, वैसी लड़ाई हमको नहीं करनी है। मैं आपके लिए ट्विटर पे एक कैंपेन चलाऊंगा, आपको डिजिटल प्रोटेस्ट करना है और उसमें हैशटैग यूज करना है postpone MP board exam 22, hashtag postpone, hashtag MP board exam 22। मैं आपको हैशटैग बता दूंगा, बस आपको उसको रिट्वीट करना है अपने ट्विटर पर और आप जल्दी से जल्दी आईडी बना लीजिए, लेकिन आप पढ़ाई भी करते रहिए। जी मेरे प्यारे भाइयों, बिना लड़े आज तक कुछ नहीं मिला है, बिकॉज आज 26 जनवरी है और आप लोगों को याद होगा कि हम ऐसे दिवस क्यों मना पा रहे हैं। हमारे वीर जो हमारे सैनिक हैं, हमारे क्रांतिकारी हैं, उन्हीं की वजह से ही हम ये बना पा रहे हैं। तो उनको सबसे पहले मैं सैल्यूट करना चाहता हूं इस माध्यम से। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the very best, have a great day, जय हिंद।